एलो एवरिवन आज 25 जन्वरी है और हमारी ऑंगोईं बाइक राइड का फोथ डे है और इस फोथ डे में हम आप पहुंचे हैं भिमकुंड जो की छतप्पु जिले में है मध्यपदेश के सागर से इसकी डिस्टेंस 95 किलोमीटर है अगर आप छतप्पु साइड से आ रहे हैं तो आपको 70 किलोमीटर ट्रेवल करना पड़ेगा इस भिमकुंड के प्रांगण में एक आवास्चिय संस्कीत विद्याले है और सामने मंदिर भी है यहां तो पहुंचने के लिए रोड का निस्टेंस काफी अच्छे हैं और सागर टू छतप्पुर में हाईवे है उससे 12 किलोमीटर ही अंदर आना है यह रोड भी काफी अच्छा है इतिहांसी खोने के साथ साथ यह जगा रहस्यों से भरी हुई है तो चलिए आगे देखते हैं इसकी सौर्ट इस्टोरी यह है इस जगा का संच्छित परिचा है कुछ लो विडियो का अनुसार इसका इतिहांस और भी पुराना है वीडियो पॉश्क करके पढ़ लें ऐसा कहा जाता है कि महभाद के समय भीम ने दरुबदी और अपने भाईयों की प्यास पूजाने के लिए अपनी एक गदा के प्रहा से ही इस चटानी जगा पे एक जल के सुरत क तरिमान कर दिया और जुन ने फिर अपने तीरों से वहां तर पहुंचने कर रास्ता बनाया और तब से इस जल सुरत को भिमकुन के नाम से जना जाता है और यहां से भिमकुन के अंदर तक जाने के लिए स्टेप्स बने हुए हैं और इसकी चतों को देखिए इसकी लेवलिंग कितने स्मूथ है भिमकुन में इसनान करने का एक अलगी महतु है इसलिए यहां के लोग और विश्टर्स जो भी आते हैं यान आत ज़रू है हमाई पास चुकि समय कमी है इसलिए हम नहीं पाएंगे समाने तह ऐसा दिखाया आता है कि इस्थित जल्द सोत का पानी गंदा हो जाता है उसमें से बद्बू आने लगती है और उसका रंग भी अलग होता है लेकिन इस जल्द सोत में प्रती दिन बहुत से लोग इसनान करते हैं फिर भी इसका पानी बिल्कुल साफ है स्वच है निर्मल है पानी में कुछ मीटर नीचे तक आप बिल्कुल क्लियर देख सकते हैं इससे जुड़ा एक और रहस यह है कि कितने ही टाइवर्स और अंडर इसके पानी का और सुनिक बलु होना अपने आप में एक रहसी की बात है किम्कि आइसा रंग सिर्फ महासागरो और सागरो के पानी का होता है समाने तर इसकुंड का जल स्तर एक ब्राबर सा एक साही बना रहता है लेकिन किसी बड़े परकेतिक आपदा किसमें इसके स्तर में बीधी देखी गई है और एक अपने आप में रहसी की बात है इसामें जो इस्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं यह मैनमेड है और रेसेंट और आप दिख सकते हैं कि पानी में तैती हुई मचलिया और पानी का रंग और इसकी क्लाइटी कुछ फिट निचे तब इल्कुछ साफ दिखाई दे रहा है इस कुन के बारे मैं आपको एक वरा समय बात बता दूँ कि इसमें डूपकर मरने वाले का मित सरीर कभी भी उपर नहीं आता है वह नीचे ही कहीं ग्याब जाता है दुबारा को भी मिलता नहीं है